Hello Sagittarius, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर देखने वाली हूँ कि who is Coming, कौन है जो आपकी तरफ आ रहा है, ये कौन पर्सन है मई मंथ में जो आपकी लाइफ में आने वाला है। आइए देख लेते हैं। Ace of swords, challenging and understandable love. ये पर्सन वो है जो आपको अंडरस्टैंड करेगा, बट येस इनके साथ आपका जो लव लाइफ होगा बहुत चैलेंजिंग होगा, बहुत अप डाउन्स आप देखोगे। ये उस तरह का पर्सन है, ace of swords. Okay, maybe अगर ये आप उनको पहले से जानते हो तो ये पर्सन क्लैरिटी लेकर आएंगे आपके लाइफ में, अगर ये पास्ट पर्सन है तो। Seven of cups, love quest and emotional need. Okay, मैं और भी पहले कार्ड्स देख लेती हूँ, फिर मैं बताती हूँ आपको। Love quest and emotional need, okay, page of swords. देखिए मे बी शायद ये पर्सन आपको ऑनलाइन मिले, या फिर अगर ये आपका पास्ट पर्सन है ना तो इसको आपकी ज़रूरत है इमोशनली। ये, ये ऐसा पर्सन होगा जो आप चाहेगा कि जब ये उदास हो या ये प्रॉब्लम में हो तो आप इसको समझो। ये वो पर्सन है। एंड येस, कहीं ना कहीं मुझे दिखाई दे रहा है कि आप दोनों के बीच में झगड़ा बहुत होगा। ये वो पर्सन है, चैलेंजिंग रहेगा आपका रिलेशनशिप इसके साथ। ये पर्सन या तो आपको सोशल मीडिया के थ्रू मिल रहा है, या अगर पास्ट पर्सन है तो ये आपको स्पाई करता है, ये आपको चेक करता है, चेकआउट करता है आपकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, ठीक है। एंड ये आपको चेस कर रहा है ये पर्सन। अगर ये पास्ट का है तो, अगर ये न्यू है तो भी मुझे दिख रहा है कि ये आपको आके चेस करेगा, ठीक है, ये आपके पास आएगा। लेकिन आप दोनों के, आप दोनों का रिश्ता जो होगा ना बहुत चैलेंजिंग होगा, क्योंकि हो सकता है ये कभी-कभी जो नहीं होता जो इमोशनल अनअवेलेबल होते हैं जो लोग, ये उनमें से हो सकता है। क्यों? क्योंकि मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि, अ, ये पर्सन के पास्ट के कुछ वुंड्स ऐसे रहे होंगे या चाइल्डहुड वुंड्स ऐसे होंगे कि ये इमोशनली आपके पास अवेलेबल नहीं होगा। ये उस समय पे नहीं होगा जब आपको इसको चाहिए होगा कि आप चाहो कि मैं रो रही हूँ, वो मुझे समझे, वो आए मेरे पास बैठे, मुझे गले से लगाए, नहीं, वो आपको नहीं मिलेगा उस समय पर, ठीक है। तो ये उस तरह का पर्सन काइंड ऑफ हो सकता है, ठीक है। अ, तो जैसा आप समझो ना, जेंटलमैन काइंड ऑफ, आप सोचो कि मेरा, मेरा पार्टनर मेरे लिए ये करे वो करे, तो शायद वो चीज़ें थोड़ी सी मैं कहूँगी ये, ये शायद ना करे आपके लिए, या आपके आंसू वगैरह ना पोंछे, ठीक है। ये हो सकता है इमोशनल अनअवेलेबल मुझे ये पर्सन दिखाई दे रहा है, ठीक है। पर ये अब आप जानते हो कि ये नया है या ओल्ड है, ये आप बताना, मैं तो इस पर्सन के बारे में बताऊंगी, आप बस इतना बताना या अब आप समझ लेना ये नया है या वही है। या अगर आप ऑलरेडी किसी पर्सन से डील कर रहे हो जो इमोशनल अनअवेलेबल है, जो आपको कभी नहीं समझता, या ये अपने अदर ऑप्शंस ओपन रखता है, आपसे बहुत लड़ता है, आप दोनों की लड़ाइयाँ बहुत होती है, बट ये स्टिल आपको चेस कर रहा है। अगर आप फीमेल हो तो, अगर आप मेल हो तो मैं देख पा रही हूँ कि आप इन्हें शायद चेस कर रहे हो अभी भी, ठीक है। आप इनको सोशल मीडिया पे चेक करते हो, ये वो पर्सन हो सकती हैं, उनसे रिलेटेड। ज़रूरी नहीं है कि वो पर्सन आपकी ज़िंदगी में मई में आ ही जाए, कॉन्टैक्ट हो जाए, लेकिन आपके माइंड में या इन्हीं इनका कुछ ना कुछ चलता रहेगा, इनके माइंड में आप और आपके माइंड में ये, ये भी हो सकता है, ठीक है। आइए देखते हैं यहाँ पे क्रिएटिविटी। अब वो आप बताओ कि ये न्यू है या ओल्ड है, आप जानते हो अच्छे से। क्रिएटिविटी एंड कनेक्शन, यस, आप दोनों का कनेक्शन अच्छा रहा है। देखिए मैं ये नहीं कहूँगी कि आपने अच्छे समय नहीं बिताए हैं एक साथ, बहुत अच्छे समय बिताए हैं, और मे बी शायद आप में से कुछ लोग मैरिड भी हो सकते हैं या मैरिज के भी सपने एक साथ आपने सजाए हैं कि हम शादी करेंगे, एक साथ रहेंगे, फलाना धमाका, सब कुछ आप लोग ने सोचा है, सब प्लान किया है आपने, ठीक है। इस तरह का कनेक्शन मुझे दिख रहा है, या, या ये पर्सन आपके साथ कनेक्शन ये सब चीज़ें करेगा, या आपके आपको टाइम भी देगा, आपके साथ अच्छा टाइम स्पेंड करेगा। लेकिन जब आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी, जब आप उदास होते हो, रोते हो, जब आपको लगता है कि सामने वाला हो मेरी बात सुने, मेरा दर्द सुने, तब कहीं शायद ये पर्सन अवेलेबल ना हो उस समय पर, ठीक है। ये खुद ही इन चीज़ों से भागे, क्यों? मे बी शायद चाइल्डहुड में इसका कोई इसका रहस्य है इसके, ठीक है। एंड द क्रिएटिविटी में देख पा रही हूँ कि ये आप दोनों मिलकर प्लानिंग करना, ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, ख्वाब देखना, ये सब चीज़ें आप दोनों ने बहुत की होगी या करोगे इस पर्सन के साथ, ठीक है। ओके, कुछ लोग के लिए मुझे दिख रहा है ज़रूरी नहीं कि इमोशनल अनअवेलेबल हो, ये पर्सन ऐसा भी हो सकता है जो आपकी लाइफ में न्यू हो, ठीक है। और ये भी चांसेस है कि आप लोग की लड़ाइयाँ बहुत हो, फाइट बहुत हो, मे बी शायद ये लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी हो, चूँकि ये हो सकता है आप लोग चैट वगैरह के थ्रू या कॉल वगैरह के थ्रू ही कनेक्टेड हो यहाँ पर, और लॉन्ग डिस्टेंस होने की वजह से इश्यूज़ आप लोग के बीच में आ रहे हैं। Sexual art and how teachable are you, मुझे लगता है ये पर्सन आपको लाइफ में कुछ ना कुछ सिखाने के लिए आए हैं, ये आपके सोलमेट हो सकते हैं पर कार्मिक भी हो सकते हैं, ठीक है। ये आपको लाइफ में कुछ लेसन देने आए हैं, ये पर्सन आपको कुछ ना कुछ सिखाएँगे, लाइफ का लेसन देंगे, ठीक है। एंड मैं देख पा रही हूँ आप दोनों के बीच में सेक्सुअल अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है। ये मैं, मैं ये नहीं कहूँगी कि ये कोई और, ये इस पर्सन की लाइफ में कोई और थर्ड पर्सन नहीं होगा, ठीक है। बट मे बी ये पर्सन काफ़ी, कह सकते हैं कि आ, मेल है तो स्पेशली यस फीमेल्स की तरफ ज़्यादा अट्रैक्शन इस पर्सन को हो सकता है, ठीक है। बट मुझे दिख रहा है कि ये अट्रैक्शन जो होगा वो आप दोनों के बीच का ही है, ठीक है। मैं, कुछ लोगों से के लिए मैंने ये बात बोली है, लेकिन कुछ लोग के लिए मुझे दिख रहा है कि ये, ये जो अट्रैक्शन होगा ये आप दोनों के बीच में होगा। जैसे हो आप एक दोनों एक दूसरे को वैसे एक्सेप्ट करोगे, ठीक है। और मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन आपको एक होम जैसा मतलब समझेगा। अगर ये मेल है तो, ये मेल है तो ये आपको मेल आप अगर देख रहे हो तो भी, एंड अगर ये मेल है आप फीमेल्स आप देख रहे हो तो ये जो मेल पर्सन होगा इसमें आप हो या वो, अगर ये फीमेल <laughs> मैं एक एक करके समझाती हूँ, अगर मेल आप देख रहे हो तो ये फीमेल आपके लिए होम जैसी होगी, ठीक है। जब भी आपको ऐसा लगेगा नहीं मुझे एक सपोर्ट चाहिए इमोशंस, तो ये आप इसके पास ज़रूर जाओगे, ठीक है। एंड ये एक मदर की तरह आपको केयर करेगी, आपको लव करेंगी, ये उस तरह की पर्सन मुझे दिखाई दे रही है, यस। एंड आप दोनों के बीच में फिजिकल अट्रैक्शन भी बहुत ही तगड़ा वाला होने वाला है, ठीक है, ये भी मुझे दिखाई दे रहा है। और ये ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि सपोर्ट भी करोगे एक दूसरे को। अगर एक, अगर अपने लाइफ में प्रॉब्लम देख रहा है तो सपोर्ट भी करोगे। मैंने कहा सबसे ये मैच नहीं करेगा इमोशनल अनअवेलेबल वाला, पर कुछ लोग से हो सकता है, ठीक है। पर ऐसे नहीं तो आप लोग सपोर्ट करोगे एक दूसरे को, ठीक। Adjacent possibilities and walk away. कुछ लोगों के लिए ये पर्सन पास्ट का भी हो सकता है जो वॉक अवे कर चुका है, जो आपसे वॉक अवे कर चुका है, ठीक है। या कुछ लोग के लिए मुझे दिखाई दे रहा है ये कोई न्यू पर्सन भी हो सकता है। अगर ये जा चुका है तो और दरवाजे भी खुल रहे हैं, कोई न्यू पर्सन, कोई न्यू एंट्री हो सकती है। कुछ लोग के लिए न्यू पर्सन है, कुछ लोगों के लिए ये वो पर्सन है जो जा चुका है आपके लाइफ से, ठीक है। ये कोई ऑफिशियल पर्सन होगा, गवर्नमेंट जॉब होगी इसकी, हाई पोस्ट होगी और वेल्दी मैन होगा, अच्छा कमाने वाला होगा, अच्छा कमा रहा होगा अपनी ज़िंदगी में, ये वो पर्सन होगा। मे बी शायद ये आपको मैरिज के थ्रू भी मिले, मैरिज के प्रपोजल के थ्रू भी मिले, चांसेस हैं, ठीक है। या फिर मैं देख पा रही हूँ जैसे नहीं होती है वो साइट्स होती हैं मैट्रिमोनियल साइट्स, उस पर भी ये पर्सन आपको मिल सकता है, ठीक है। आइए देखते हैं। Eight of cups, yes, three of cups, eight of pentacle and the emperor, bottom of the deck three of pentacles. हो सकता है कि आप दोनों के रिश्तों में कोई फैमिली के थ्रू आप मिलो, ठीक है, थर्ड पार्टी इन्वॉल्व हो इसलिए पर्सन ये आपको छोड़ के गया हो एंड अब ये वापस आ रहा हो, ये भी चांसेस दिखाई दे रही है। ये करियर की वजह से इसे लॉन्ग डिस्टेंस पे लिए आपसे जाना पड़ा हो, ठीक है, काम की वजह से लॉन्ग डिस्टेंस पे ये आपसे गया है, ये भी चांसेस दिख रहे हैं बहुत लोग के लिए, ठीक है। फैमिली के थ्रू मिलना मुझे दिखाई दे रहा है आपसे इनका, और बहुत चांसेस ये दिख रहे हैं कि हो सकता है ये पास्ट पर्सन हो जो आपको छोड़ के गया हो, ठीक है, क्योंकि एट ऑफ कप से ही शुरुआत हुई है, आप इसे छोड़ के गए हो, ठीक है। ये वो पर्सन भी मुझे दिखाई दे रहा है, या फिर आप किसी को छोड़ के जा रहे हो मई मंथ में और किसी न्यू पर्सन से मिल रहे हो, या कोई आपकी लाइफ से निकल रहा है और अब आपकी लाइफ में कोई न्यू पर्सन आ रहा है, बहुत हद तक मुझे चांसेस आपके लिए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। ये जो भी पर्सन होगा करियर ओरिएंटेड होगा, मेहनती होगा, ठीक है। आप तो इन सब समझ ही गए होगे, एम्परर से समझ गए होगे, वेल्दी मैन एंड या ऑफिशियल पर्सन। ये पर्सन जो भी है लॉजिकल है, करियर ओरिएंटेड है, हो सकता है लव के मामले में थोड़ा कम रहेगा, लव के, लव को थोड़ा कम समझ पाए, इसलिए मैंने कहा मे बी इमोशनल अनअवेलेबल रहे, बट फिजिकल अट्रैक्शन तो रहेगा इसको भी, ठीक है। फिजिकल नीड्स तो ऑब्वियसली पूरी होगी, तो यस फिजिकल अट्रैक्शन आपकी तरफ रहेगा, बट यस लव को समझना इसके लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा। अगर आप समझो ना कि ये मुझे समझे, स्पेशली फीमेल्स, अगर आपको लगे कि ये मुझे समझे, ये मेरा परेशानी सुने, तो नहीं, ऐसा मुझे नहीं लग रहा, क्योंकि इसके अपनी खुद की लाइफ में करियर है, ये है वो, उस, उस चीज़ों को ध्यान देगा वो, ठीक है। ये लव वव को या इमोशंस वगैरह को कम समझने वाला पर्सन है।
Let's see अगर ये ओल्ड पर्सन है, आपके पास से हैं, तो ये क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, हम ये भी देखेंगे। अनएक्सपेक्टेड आउटकम, अनवर्दी, हैबिट्स, इनको लग रहा है कि आप दोनों कभी नहीं बदलोगे या आप कभी नहीं बदलोगे, तो आ, आपके पास आने का कोई फ़ायदा नहीं है। रनर ये कोई तो है जो आपसे दूर भागने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, ये पास्ट पर्सन है तो। एंड रिफ्लेक्शन, और आप दोनों के बीच जो है उस चीज़ों के बारे में सोचने की कोशिश कर रहा है ये पर्सन, ठीक है, और अभी अनवर्दी फील कर रहा है, कहीं ना कहीं काफ़ी लॉस में दिखाई दे रहा है ये पर्सन इस समय पे, और आपसे भाग रहा है और उसको लगा नहीं था कि चीज़ें इस तरह हो जाएंगी, ठीक है, इस तरह की क्रिएट हो जाएंगी अगर ये पास्ट वाला पर्सन है तो। आइए देख लेते हैं और क्या मैसेज है। डिवाइन टाइमिंग, ओके, पैशनेट, बहुत पैशनेट होगा ये पर्सन, डिवाइन टाइमिंग पे आएगा। कुछ लोग के लिए मैंने बोला ना ये पास्ट पर्सन हो, हो सकता है जिसके साथ एंडिंग हुई उसी के साथ न्यू बिगनिंग, या तो आप इसी मंथ में कोई एंडिंग और कोई न्यू बिगनिंग कर रहे हो, इसी मंथ में आपकी कोई एक एंडिंग भी हो रही है और किसी और पर्सन के साथ न्यू बिगनिंग भी हो। डिसेप्शन एंड लाइज में भी शायद आपने इसका, इस पर्सन का किसी से कोई डिसेप्शन या लाइज वगैरह पकड़ा। डिवाइन मैस्कुलाइन आपकी तरफ आ रहे हैं, विजडम, यस, स्टेबिलिटी, पर्सन आप फाइनेंशियली काफ़ी स्टेबल होगा, ये पर्सन आपको स्टेबिलिटी कमिटमेंट देगा और काफ़ी नॉलेजेबल होगा। ड्रीम्स, यस, मे भी शायद इस पर्सन को आप ड्रीम्स में देखो, ये कोई गिफ्ट या ऑफर लेके आपकी तरफ आ रहा है, ठीक है, ये पर्सन कोई गिफ्ट या ऑफर आपकी तरफ लेकर आ रहा है, ये वो पर्सन होगा। तो ये थी आपकी रीडिंग Sagittarius. अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.